नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 27 जनवरी। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार में 100 प्रतिशत वैक्सीनेशन के लिए सरकार तैयार कर रही है नया नेटवर्क। 15 साल से कम उम्र के मैट्रिक परीक्षार्थियों के लिए कोरोना टीका अनिवार्य नहीं। बिहार में मिले कोविड 19 के 2000 से ज्यादा मामले। बिहार के अप्रशिक्षित शिक्षकों के वेतन में नहीं होगी बढ़ोतरी। अब चले बढ़ते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बिहार में 100 प्रतिशत वैक्सीनेशन के लिए सरकार तैयार कर रही है नया नेटवर्क। बिहार में कोरोना की जारी तीसरी लहर के बीच पूरे राज्य में जोर शोर से टीकाकरण का काम किया जा रहा है। इसको लेकर ही बिहार का स्वास्थ्य महकमा लगातार काम करने में लगा हुआ है। इसी बीच अब बिहार में 100 प्रतिशत वैक्सीनेशन के लिए सरकार वैक्सीनेशन की रफ्तार को बढ़ाने के लिए अब नया नेटवर्क तैयार कर रही है। आंगनबाड़ी नेटवर्क के सहारे घर घर पहुंचकर ऐसे लोगों का वैक्सीनेशन किया जाएगा जो टीका में मनमानी कर रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग ने राज्य के सभी जिलों में टीका के साथ घर घर दस्तक देने के लिए आदेश जारी कर दिया है। हालांकि इन सबके बीच बिहार सरकार ने बड़ा दावा किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि बिहार में लगभग निन्यानवे प्रतिशत मरीजों का पहला डोज दिया जा चुका है। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे Anil Agarwal की। Anil Agarwal वेदांता रिसोर्सेज लिमिटेड के संस्थापक और अध्यक्ष हैं। वो वॉल्कन इन्वेस्टमेंट्स के माध्यम से वेदांता रिसोर्सेज को नियंत्रित करते हैं, जो व्यवसाय में 100 प्रतिशत हिस्सेदारी के साथ एक होल्डिंग वाहन है। अग्रवाल का जन्म और पालन पोषण patna, बिहार, भारत में हुआ था। उनके पिता द्वारका प्रसाद अग्रवाल का एल्यूमिनियम कंडक्टर का छोटा सा व्यवसाय था। उन्होंने patna के मिलर हाई स्कूल में पढ़ाई की और विश्वविद्यालय जाने के बजाय एल्यूमिनियम कंडक्टर बनाकर अपने पिता के व्यवसाय में शामिल होने का फैसला किया। उन्नीस साल की उम्र में उन्होंने करियर के अवसरों का पता लगाने के लिए patna से मुंबई, तब जब बॉम्बे था, उसके लिए प्रस्थान किया था। बिहार में 116 Panchayat Sarkar Bhavan और 10 सेवा केंद्र के लिए राशि जारी। बिहार में वर्तमान समय में 116 पंचायत में Panchayat Sarkar Bhavan और 10 सेवा केंद्र बनाए जाने हैं। बिहार में केंद्र प्रायोजित योजना राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान के अंतर्गत 500 Panchayat Sarkar Bhavan और 250 सेवा केंद्र का निर्माण कार्य जल्द ही शुरू होने वाला है। इसको लेकर ही बीते दिन राशि जारी कर दी गई है, जिसके तहत ही पंचायती राज विभाग की तरफ से 23 करोड़ 60 लाख रुपए दिए गए हैं, जिसकी जानकारी बिहार के पंचायती राज विभाग के मंत्री सम्राट चौधरी ने दी है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि Panchayat Sarkar Bhavan बहुउद्देशीय और दो मंजिला होगा, जिसमें पंचायतों के निर्वाचित प्रतिनिधि और पंचायत स्तर के कर्मियों के स्थान, ग्राम कचहरी के न्यायालय कक्ष, अभिलेखों के संरक्षण के लिए स्थान, स्टोर रूम, पंचायत और स्थायी समिति के सदस्यों को बैठने के लिए हॉल, आरटीपीएस सेंटर, भोजनालय और शौचालय का प्रबंधन होगा। Indian Oil Corporation Limited ने निकाली रिक्तियां। Indian Oil Corporation Limited IOCL ने तकनीक परिचालक, इंजीनियरिंग सहायक के कुल मिलाकर एक सौ सैंतीस पद पर आवेदन की मांग की है। इन पदों के लिए अनुशासन व्यापार के नाम की बात करें तो इसमें mechanical, electrical operation, electronics and communications, electronics and telecommunication, electronics and radio communication, instrumentation and control, instrumentation and process control, electronics, chemical, automobile, electrician, electronic mechanic, fitter, instrument mechanic, chemical plant machinist, mechanic cum operator, electronic communication system, turner, wireman, draughtsman, mechanic industrial electronics, information technology and ESM, refrigeration and air conditioner, diesel mechanic तय किया गया है। वहीं शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों के पास प्रासंगिक विषय ट्रेड में डिप्लोमा, आईटीआई की डिग्री होना अनिवार्य है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार अंतिम तारीख 18 फरवरी 2022 तक आधिकारिक वेबसाइट www.iocl.com पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। इसके साथ ही आप इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए यूआरएल से जाकर ले सकते हैं। पंद्रह साल से कम उम्र के मैट्रिक परीक्षार्थियों के लिए कोरोना टीका अनिवार्य नहीं। अगले महीने मैट्रिक की परीक्षा का आयोजन होने वाला है। हालांकि आयोजित होने वाली इस परीक्षा में छात्रों का टीकाकरण अनिवार्य किया गया था, जिससे वैसे छात्र जिन्होंने पंद्रह साल की उम्र की सीमा को पार कर लिया है उनके लिए तो ठीक था, लेकिन जो पंद्रह साल से कम आयु वर्ग के हैं उनके लिए परेशानी उत्पन्न हो गई थी। लेकिन अब मैट्रिक के परीक्षार्थियों के लिए कोरोना के टीके की अनिवार्यता को खत्म कर दिया गया है, यानी कि जो भी पंद्रह साल से कम उम्र के छात्र मैट्रिक की परीक्षा में शामिल होने वाले हैं उनके लिए टीका लगाना अब अनिवार्य नहीं है। स्वास्थ्य विभाग के ईडी ने जानकारी दी है कि जो बच्चे मैट्रिक परीक्षा में इस बार शामिल हो रहे हैं और उनकी उम्र चौदह साल से अधिक है और पंद्रह साल से कम है, उन्हें वैक्सीनेशन नहीं होने से परीक्षा में कोई बाधा नहीं आएगी। अभी इस उम्र के बच्चों का वैक्सीनेशन अलाउड ही नहीं है। ऐसे में जो भी इस उम्र वर्ग के बच्चे इस बार मैट्रिक की परीक्षा में शामिल होंगे वो आराम से अपना परीक्षा देंगे। बिहार में मिले कोविड 19 के 2000 से ज्यादा मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार बिहार में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 2120 मरीजों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद बिहार में एक्टिव मरीजों की संख्या बारह पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में सत्रह, अरवल में उन्नीस, औरंगाबाद में उनतीस, बांका में उनचालीस, बेगूसराय में दो सौ चौदह, भागलपुर में पैंसठ, भोजपुर में बहत्तर, बक्सर में सैंतालीस, दरभंगा में बावन, east Champaran में अठहत्तर, गया में बारह, गोपालगंज में पैंतीस, Jamui में सोलह, jehanabad में तीन, kaimur में तेरह, katihar में छब्बीस, खगड़िया में सात, kishanganj में चौदह, lakhisarai में छह, madhepura में तैंतालीस, madhubani में सैंतीस, munger में पचहत्तर, Muzaffarpur में एक सौ बाईस, nalanda में सत्रह, nawada में चौदह, patna में तीन सौ छत्तीस, purnea में एक सौ उन्नीस, rohtas में इकसठ, saharsa में अड़सठ, samastipur में एक सौ दो, saran में सतहत्तर, shiekhpura में दस, sheohar में बाईस, sitamarhi में चौंतीस, siwan में बत्तीस, supaul में पच्चीस, vaishali में चौरानवे, West Champaran में पचपन मामलों की पुष्टि हुई है। इसके अलावा तेरह ऐसे मामलों की पुष्टि हुई है जिनके सैंपल दूसरे राज्य के हैं, लेकिन वो बिहार के अलग अलग जिलों में कलेक्ट किए गए हैं। इसके साथ ही बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर एक लाख पैंतालीस हजार दो सौ नब्बे सैंपल की जांच की गई। वहीं इस दौरान चार हजार दो सौ सतासी मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं। 28 जनवरी से बिहार में फिर से बन सकती है कोल्ड डे जैसी स्थिति। बिहार में इन दिनों ठंड का कहर जारी है। हालांकि बीते दिन धूप निकलने के कारण लोगों को थोड़ी राहत जरूर मिली, लेकिन फिलहाल बिहारवासियों को ठंड से पूरी तरह से राहत मिलने की कोई उम्मीद बनती नहीं दिखाई दे रही है, क्योंकि मौसम विज्ञानियों के मुताबिक 28 जनवरी से एक बार फिर से बर्फीली हवा चलने से तापमान नीचे आएगा, जिससे एक बार फिर से प्रदेश के कई इलाकों में कोल्ड डे की स्थिति बन सकती है। आईएमडी रिकॉर्ड के मुताबिक समूचे दक्षिणी और दक्षिण पूर्वी बिहार में रात का तापमान सामान्य से पांच से सात डिग्री तक अधिक चल रहा है। वहीं न्यूनतम तापमान मंगलवार को दो से तीन डिग्री नीचे दर्ज किया गया था। मौसम विभाग ने जानकारी दी है कि दो से तीन दिनों तक अभी ठंड से राहत मिलने की बिहारवासियों को कोई उम्मीद नहीं है।
दस सेटों में रहेंगे मैट्रिक और इंटर के प्रश्न पत्र। बिहार में अगले महीने से Bihar Board की मैट्रिक और इंटर की परीक्षा की शुरुआत होने वाली है। इन परीक्षाओं को लेकर लगातार अपडेट भी जारी किया जा रहा है। अब जो बात सामने आ रही है उसमें बताया जा रहा है कि इंटर और मैट्रिक सैद्धांतिक विषयों की परीक्षा के प्रश्न पत्र दस सेट में रहेंगे। बताया जा रहा है कि दस सेट के कोड ए से लेकर जे तक रहेंगे। परीक्षा के दौरान कॉपियों और ओएमआर उत्तर पत्रकों को प्रत्येक परीक्षा केंद्र को पालीवार आवंटित परीक्षार्थियों के सभी विषयों की परीक्षा के लिए सादी कॉपी और ओएमआर शीट में परीक्षार्थी का नाम, रोल नंबर, रोल कोड और परीक्षार्थियों का फोटो, विषय कोड, विषय का नाम, पाली रजिस्ट्रेशन संख्या और परीक्षा की तारीख आदि प्रिंट रहेगी। इसके साथ ही तिथिवार, पालीवार अलग अलग पैकिंग में दिया जाएगा। परीक्षा में मुख्य रूप से परीक्षार्थियों के विवरण और फोटोग्राफ युक्त कॉपियों का प्रयोग किया जाना है। हर क्षेत्र में आगे बढ़ रहा बिहार, भ्रष्टाचार के खिलाफ हो रही सख्त कार्रवाई। बीते दिन बिहार समेत देश भर में गणतंत्र दिवस का त्योहार मनाया गया। वहीं राजधानी patna में भी इस दिवस को लेकर खास तैयारियां देखने को मिली। इसी बीच बिहार की राजधानी patna के गांधी मैदान में आयोजित गणतंत्र दिवस के मौके पर राज्यपाल फागू चौहान ने झंडोत्तोलन किया। साथ ही उन्होंने बिहार को लेकर कई बातें कही, जिसके तहत उन्होंने कहा कि बिहार हर क्षेत्र में आगे बढ़ रहा है। प्रदेश के किसी भी क्षेत्र में पांच घंटे में patna पहुंचने के लिए सड़क, पुल और आधारभूत संरचना का विकास तेजी से हो रहा है। यहाँ कानून का राज स्थापित हुआ है तथा भ्रष्ट आचरण और आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने वाले लोक सेवकों और माफिया के खिलाफ कार्रवाई जारी है। कोरोना काल में स्कूल बंद होने के बावजूद शिक्षकों को करना होगा ये काम। बिहार में कोरोना की तीसरी लहर के कारण स्कूल कोचिंग संस्थान को बंद रखा गया है। हालांकि इस दौरान बिहार के सभी शिक्षकों से छात्रों की पढ़ाई को ध्यान में रखते हुए ये काम करने की अपील की गई है, जिसके तहत शिक्षा विभाग ने सभी जिलों के कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना और सर्वे शिक्षा अभियान से ये रिपोर्ट मांगी है कि कक्षा बंद होने के बाद बच्चों को ऑनलाइन शिक्षा देने के लिए क्या प्रयास किए गए। इसकी प्रत्येक सप्ताह रिपोर्ट मुख्यालय को भेजे। मिली जानकारी के अनुसार शिक्षा पदाधिकारियों को प्रत्येक सप्ताह ये रिपोर्ट देनी है कि कितने प्रारंभिक, मध्य माध्यमिक और उच्चतर माध्यमिक कक्षा के बच्चे ऑनलाइन शिक्षण से लाभान्वित हुए हैं। रिपोर्ट में विद्यालय की संख्या और छात्रों की संख्या भी दी जानी है। बिहार के अप्रशिक्षित शिक्षकों के वेतन में नहीं होगी बढ़ोतरी। बिहार के अप्रशिक्षित प्रारंभिक शिक्षकों के लिए बुरी खबर है। बिहार सरकार की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार बिहार के सभी अप्रशिक्षित शिक्षकों का पंद्रह प्रतिशत वेतनमान नहीं बढ़ेगा। अप्रशिक्षित प्रारंभिक शिक्षकों के वेतन को लेकर यह जानकारी माध्यमिक शिक्षा निदेशक मनोज कुमार ने दी है। जानकारी के अनुसार प्रारंभिक विद्यालय में कक्षा एक से आठ के लिए इकतीस मार्च दो हजार उन्नीस के बाद अप्रशिक्षित शिक्षकों की सेवा नहीं जाएगी। ऐसे में इन शिक्षकों का ऑनलाइन कैलकुलेटर से वेतन निर्धारण नहीं होगा। माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालयों में कार्यरत अप्रशिक्षित शिक्षक जो सेवाकालीन प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे हैं, उनका अप्रशिक्षित शिक्षकों के रूप में वेतन निर्धारण होगा। ये वेतन निर्धारण ऑनलाइन कैलकुलेटर की जगह मैनुअली होगा। रेल आपकी संपत्ति से सुरक्षित रखिए। एनटीपीसी रिजल्ट को लेकर छात्रों ने अपना आंदोलन तो अब खत्म कर दिया है, लेकिन छात्रों के इन तीन दिनों में कितना बवाल काटा, इससे रेलवे को बहुत नुकसान पहुंचा है। जिसके बाद ही रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने प्रेस को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि परीक्षा से संबंधित कोई शिकायत नहीं है। उन्होंने कहा कि सरकार और रेलवे बोर्ड इस मुद्दे पर काफी सावधानी से काम कर रहा है। आगजनी की घटनाओं पर उन्होंने कहा कि ये रेलवे की संपत्ति लोगों की ही संपत्ति है, तो उसे सुरक्षित कीजिए, इसीलिए बोर्ड अपने स्तर पर कार्य कर रहा है। छात्र धैर्य रखें। वहीं दूसरी तरफ RRB की तरफ से परीक्षा स्थगित किए जाने के बाद अब अभ्यर्थियों से सोलह फरवरी तक आपत्ति और सुझाव दर्ज करने के लिए कहा गया है। वो अपनी शिकायतें RRB committee at the rate rail net dot G O V dot I N पर ईमेल कर सकते हैं। विश्वविद्यालयों को लेकर राज्यपाल ने सरकार को लिखा पत्र। बीते कई दिनों से बिहार के विश्वविद्यालयों में भ्रष्टाचार की शिकायत देखने को मिल रही है, जिस पर ही सरकार की तरफ से विश्वविद्यालयों में हुए करप्शन की जांच पड़ताल किए जाने पर अब राज्यपाल का गुस्सा फूटा है, जिसके बाद ही राज्यपाल ने सरकार को बीते दिन अपना पत्र जारी किया है। जारी किए गए पत्र में उन्होंने साफ लिखा है कि मेरे परमिशन के बगैर भ्रष्टाचार की जांच कैसे हो रही है, इसे तत्काल रोकिए। हम आपको बता दें कि बिहार के राज्यपाल ही विश्वविद्यालयों के प्रमुख यानी कि चांसलर होते हैं। बिहार के कई यूनिवर्सिटी में भ्रष्टाचार के मामलों में राजभवन की संदिग्ध भूमिका पहले ही सामने आ चुकी है। चर्चा ये है कि नीतीश कुमार राज्यपाल के खिलाफ केंद्र के पास गुहार लगा चुके हैं, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि बिहार के ज्यादातर यूनिवर्सिटी में भ्रष्टाचार के कई काले कारनामे सामने आ चुके हैं। एनएच निर्माण के लिए शिफ्ट होंगे धार्मिक स्थल। बिहार में इन दिनों नेशनल हाईवे के निर्माण को लेकर जोर शोर से काम चल रहा है। हालांकि एनएच के निर्माण में जो गति होनी चाहिए वो फिलहाल देखने को नहीं मिल रही। यही कारण है कि अब एनएच के निर्माण को लेकर patna हाईकोर्ट सख्त नजर आ रहा है, जिसके तहत ही patna हाईकोर्ट ने कोइलवर भोजपुर और भोजपुर बक्सर के बीच बनाए जा रहे एनएच सेक्शन पर सुनवाई करते हुए संबंधित जिलाधिकारी को इस मार्ग में आने वाली पांच धार्मिक स्थलों को दूसरी जगह शिफ्ट करने का निर्देश दिया है। इसको लेकर मुख्य न्यायाधीश संजय करोल और जस्टिस एस कुमार की खंडपीठ ने एनएच के निर्माण, विकास और मरम्मती को लेकर दायर जनहित याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए यह निर्देश जारी किया। कोर्ट ने कहा है कि अट्ठाईस फरवरी तक किसी भी हाल में इस काम को पूरा कर लेना चाहिए। आंदोलनरत बिहार के छात्रों से राहुल गांधी ने की महत्वपूर्ण अपील। बिहार में एनटीपीसी के रिजल्ट को लेकर छात्रों के बवाल के कारण राष्ट्रीय स्तर पर अब सभी नेताओं का ध्यान बिहार के छात्रों ने आकर्षित किया है। इसी कड़ी में बिहार में जारी विरोध को लेकर बिहार के विपक्षी दलों ने सरकार का घेराव तो किया ही, वहीं कांग्रेस की तरफ से पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने भी सड़कों पर उतरे सभी छात्रों से अपील की है। इसको लेकर उन्होंने कहा है कि विद्यार्थी आप देश की और अपने परिवार की उम्मीद है। भाजपा सरकार की नीतियों के खिलाफ सत्य के पक्ष में मैं आपके साथ हूं और रहूंगा, लेकिन हिंसा हमारा रास्ता नहीं है। अहिंसक विरोध से स्वतंत्रता ले सकते हैं तो अपना अधिकार क्यों नहीं। इस दौरान ही उन्होंने सभी से हिंसा का रास्ता छोड़कर अहिंसा के पथ पर चलते हुए अपने आंदोलन को आगे बढ़ाने की अपील की। Muzaffarpur में निकाली गई तीन सौ इक्यावन फीट लंबी तिरंगा यात्रा। बीते दिन तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस के मौके पर Muzaffarpur में रामगढ़ परिवार के युवकों ने तिरंगा शहर शोभा यात्रा निकाली। इस दौरान Muzaffarpur के सिकंदरपुर से निकाली गई सैकड़ों फीट लंबी तिरंगा और शोभा यात्रा सैकड़ों की संख्या में युवाओं की सहायता से निकाली गई। इस दौरान भारत माता की जय और वंदे मातरम के नारे लगाए गए। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि यह यात्रा शहर के विभिन्न मार्गों से होती हुई निकाली गई थी और राष्ट्रभक्ति का अनोखा परिचय देती भी दिखाई दी थी। इस दौरान Muzaffarpur में तीन सौ इक्यावन फीट का तिरंगा आकर्षण का केंद्र बना रहा। हर तरफ तिरंगे के सम्मान में लोग खड़े हो गए। जहां जहां यह तिरंगा यात्रा निकाली गई वहां के लोगों में देशभक्ति का एक अलग ही जलवा देखने को मिला। हालांकि ये पहला मौका नहीं है जब रामगढ़ परिवार की तरफ से यात्रा निकाली गई। हर साल छब्बीस जनवरी और पंद्रह अगस्त के अवसर पर इतनी लंबी तिरंगा यात्रा निकाली जाती है। पद्मश्री मिलने के बाद शैवाल गुप्ता की बेटी ने बिहार के लिए काम करते रहने की कही बात। बीते दिन गणतंत्र दिवस के मौके पर आजीवन बिहार के विकास की चिंता करने वाले अर्थशास्त्री शैवाल गुप्ता को मरणोपरांत पद्मश्री पुरस्कार दिया गया, जिसके बाद उनकी बेटी अस्मिता गुप्ता ने इसको रिसीव किया। जिसके बाद ही उन्होंने मीडिया से बातचीत के दौरान कहा कि पूरे परिवार के लिए खुशी का क्षण है। मैं केंद्र सरकार का शुक्रिया अदा करती हूं। मेरे पिता आज अगर जीवित होते तो पूरे परिवार की खुशी में चार चांद लग जाती। अस्मिता ने कहा है कि मेरे पिता चाहते थे कि मैं बिहार में रहकर काम करूं। मैं उनके सपनों को सच करने की कोशिश करूंगी और बिहार के विकास के लिए काम करती रहूंगी। हेलमेट पहनने में patna से भी अधिक जागरूक है बिहार का ये जिला। आम लोगों की सुरक्षा के लिए ही परिवहन विभाग ने सभी लोगों से यात्रा के दौरान हेलमेट पहनने की अपील की है। परिवहन विभाग ने इसको लेकर मार्च 2022 तक सभी बाइक चालकों को हेलमेट पहनने लाने का शत प्रतिशत लक्ष्य भी तय किया है। हालांकि अभी भी स्थिति यह है कि आधे से अधिक जिलों में हेलमेट पहनने वालों की संख्या में कमी आई है। परिवहन विभाग ने इसको लेकर बीते दिन ही अपना रिपोर्ट जारी किया है। रिपोर्ट के अनुसार हेलमेट पहनने वालों में patna से अधिक बक्सर के लोग हैं। बक्सर में हेलमेट पहनने वालों की संख्या में चालीस फीसदी की बढ़ोतरी देखने को मिली है। इसके बाद patna में यह आंकड़ा अंठानवे फीसदी से घटकर के सतासी फीसदी पर आ गया है। इस मामले में सबसे खराब स्थिति भागलपुर जिला की है। विलुप्त हो रहे गिद्धों का ठिकाना बन रहा VTR. बिहार में गिद्ध विलुप्त होने की कगार पर पहुंच गए हैं। इन्हें गिद्धों को एक बार फिर से वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में देखा जा रहा है। मिली जानकारी के अनुसार वर्तमान समय में VTR के गनौली, मदनपुर, हरनाटाड़ वन क्षेत्र और दोन क्षेत्र से गुजरी बपसा और झीकैरी नदियों के पाट पर इन दिनों चार से तीन चार दर्जन गिद्धों का डेरा देखने को मिल रहा है। ढाई दशक के बाद गिद्ध VTR को आशियाना बना रहे हैं। पूर्व में तीन चार बार गिद्ध यहां आ चुके हैं। अब धीरे धीरे इनकी संख्या बढ़ रही है। मरे हुए जानवर के रूप में भोजन और ऊंचे पेड़ आशियाने बेहतर साबित हो रहे हैं। यही कारण है कि नेपाली क्षेत्र से गिद्ध पहुंच रहे हैं। VTR और प्रशासन ने इसे शुभ संकेत माना है। महागठबंधन के नेता आज करेंगे प्रेस को संबोधित। राष्ट्रीय जनता दल प्रदेश कार्यालय में आज प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन होने वाला है, जो कि दोपहर दो बजे तक आयोजित हो सकता है, जिसकी जानकारी राष्ट्रीय जनता दल के प्रदेश प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने दी है। मिली जानकारी के अनुसार आयोजित इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में विधान परिषद चुनाव को लेकर महागठबंधन में वर्तमान परिस्थिति पर चर्चा होगी। उम्मीद है कि भले ही बिहार विधान परिषद को लेकर महागठबंधन में भी खराब स्थिति होने की खबर आ रही है, लेकिन बिहार को विशेष राज्य का दर्जा और जातीय जनगणना के मुद्दे पर राजद एक बार फिर से महागठबंधन की एकता को दिखाने की कोशिश करेंगे, जिसकी अगुवाई आज प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह करते हुए देखे जाएंगे। मार्च तक निकल सकता है बिहटा एलिवेटेड रोड का टेंडर। राजधानी patna के महत्वाकांक्षी सड़क परियोजना में शामिल बिहटा एलिवेटेड रोड के निर्माण का काम जल्द ही शुरू होने की उम्मीद जताई जा रही है। योजना के अनुसार बिहटा एलिवेटेड रोड के निर्माण का काम अगले महीने होने की संभावना है। मिली जानकारी के अनुसार patna हाईकोर्ट के हस्तक्षेप के बाद राज्य के मुख्य सचिव की देखरेख में रेलवे, एनएचएआई और पथ निर्माण विभाग समस्याओं का समाधान निकालने में जुटे हुए हैं और निष्कर्ष के अंतिम पड़ाव पर है। जानकारों की माने तो इस एलिवेटेड रोड में फिलहाल जमीन अधिग्रहण बड़ी समस्या है। इसे दूर करने के लिए रेलवे करीब 22 एकड़ जमीन देने पर सहमत हो गया है। इसमें से करीब 10 एकड़ जमीन देने से पहले रेलवे की तरफ से मंजूरी मिल चुकी है। उम्मीद है कि नई सहमति के बाद रेलवे की तरफ से करीब 12 एकड़ जमीन भी मिलने की प्रक्रिया शुरू होगी। घर बैठे बैठे ऑनलाइन निकाले पीएफ का पैसा। कोरोना के इस माहौल में अगर आपको कोरोना के कारण इलाज या फिर किसी अन्य काम के लिए पैसे की जरूरत है तो आप पीएफ का पैसा निकाल सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आप ईपीएफओ की वेबसाइट पर लॉगिन करें और ऑनलाइन सर्विस टैब के तहत क्लेम फॉर्म 31, 19 और 10C का विकल्प चुनें। इसके बाद आपका नाम, जन्म तारीख और आपके आधार के अंतिम चार अंक दिखाई देंगे और आपको बैंक अकाउंट नंबर के अंतिम चार अंक दर्ज करने के लिए कहा जाएगा। इसे दर्ज करें और फिर वेरीफाई ऑप्शन पर टैप करें। फिर आपको एक पॉपअप दिखाई देगा जो आपसे सर्टिफिकेट ऑफ अंडरटेकिंग प्रदान करने के लिए कहेगा। एक बार वेरिफिकेशन हो जाने के बाद प्रोसीड फॉर पर क्लिक करें। फिर ड्रॉप डाउन मेन्यू में पीएफ एडवांस चुने। ड्रॉप डाउन मेन्यू से अपने विड्रॉल के कारण के रूप में आउटब्रेक ऑफ पैंडेमिक चुने। इसके बाद आपको अपने आधार अकाउंट से जुड़ा एक ओटीपी मिलेगा। ओटीपी भरे और अपनी एप्लीकेशन सबमिट करें, जिसके बाद आप आसानी से पैसा निकाल सकते हैं। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज। राष्ट्रपति वीवी गिरी ने उन्नीस सौ चौहत्तर में नई दिल्ली के तीन मूर्ति स्थित नेहरू मेमोरियल म्यूजियम को राष्ट्र को समर्पित किया। उन्नीस सौ अट्ठासी में पहली बार हेलीकॉप्टर डाक सेवा का उद्घाटन किया गया। 2008 में पश्चिम बंगाल के तेरह जिलों में बर्ड फ्लू फैला। उन्नीस सौ बाईस में भारतीय हिंदी सिनेमा के प्रसिद्ध अभिनेता अजीत का जन्म हुआ। उन्नीस सौ सात में प्रसिद्ध साहित्यकार और पत्रकार पंडित सीताराम चतुर्वेदी का जन्म हुआ। मुगल साम्राज्य के सम्राट हुमायूं की जान पंद्रह सौ छप्पन में गई। भारत के आठवें राष्ट्रपति रहे श्री आर वेंकटरमन रामास्वामी वेंकटरमन जी का दो हज़ार नौ में देहांत हो गया था। हार्दिक पांड्या ने करियर संवारने का श्रेय दिया एमएस धोनी को। ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या यूएई में हुए टी ट्वेंटी वर्ल्ड में आखिरी बार टीम इंडिया का हिस्सा रहे थे, जिसके बाद से ये खिलाड़ी टीम में वापसी के लिए अपनी फिटनेस पर काफी ध्यान दे रहा है। अट्ठाईस साल के हार्दिक को पीठ में चोट के कारण कुछ समय के लिए गेंदबाजी छोड़नी पड़ी थी। वहीं बीते दिन हार्दिक पांड्या ने बोरिया मजुमदार के साथ एक शो के दौरान अपनी बेहतरीन और ऑलराउंडर करियर को सही रास्ते पर लाने के लिए भारत के पूर्व कप्तान एम एस धोनी को श्रेय दिया है। इस दौरान उन्होंने कहा कि मैंने सभी से बहुत कुछ सीखा है और विशेष रूप से माही भाई से, क्योंकि जब, जब मैं वहां गया था तो मैं कच्चा माल था। उन्होंने जिस तरह से मुझे तैयार किया, जिस तरह से उन्होंने मुझे बहुत आजादी दी, वो चाहते थे मैं अपनी गलतियों से सीखूं। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव 26 जनवरी को 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम पैंतालीस हजार सात सौ साठ रुपए था। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम उनचास हजार नौ सौ दस रुपए था। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो चौसठ हजार दो सौ रुपए था। इसके साथ ही राजधानी patna में पेट्रोल की कीमत एक सौ पांच दशमलव नौ शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल के दाम इक्यानवे दशमलव शून्य नौ रुपए प्रति लीटर थे। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कॉमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है अरविंद कुमार, मुकेश कुमार, मधुकर गौतम कुमार, बबीता यादव कुमारी, गुड्डन, दिव्यांशु कुमारी, विजय घायल, लाल देव कुमार, मनीष जयप्रकाश, रोशन कुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार रेलवे की तरफ से एनटीपीसी और सीबीटी लेवल वन परीक्षा को स्थगित करने के बावजूद छात्रों का विरोध प्रदर्शन सही है या नहीं?
अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।